Hello everyone, welcome to Com Scholar. आज हम लेक्चर में देखेंगे कि SPSS में ग्राफ कैसे प्लॉट करते हैं। तो देखिए, पहले अब तक हमने जो भी लेक्चर वीडियो देखे हैं तो मैंने आपको SPSS सॉफ्टवेयर में अब तक ये नहीं बताया कि अगर कोई आपकी एग्जिस्टिंग फाइल है तो उसको कैसे, कैसे ओपन करना है, तो आप साइड बाय साइड वो भी देख लीजिए। देखिए, ये मेरा SPSS सॉफ्टवेयर है, सॉरी दिस वन, एंड देखिए ये मेरी एग्जिस्टिंग फाइल है। इस तरह का आपका एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, आपको बस इस पर क्लिक करना है एंड जस्ट प्रेस ओके। तो आपकी काफ़ी सारे एन नंबर्स ऑफ फाइल हो सकती हैं, तो आपको जो लगता है कि आपका पाथ यही है आपकी फाइल का, तो आप बस इस पर क्लिक कीजिए एंड जस्ट प्रेस ओके। तो ये देखिए, ये आपकी ये एग्जिस्टिंग फाइल ओपन होगी। अब देखिए, इस लेक्चर में हम देख रहे हैं कि इस ग्राफ कैसे प्लॉट करते हैं। तो मेनली यहाँ पर मैं आपको आज दो टाइप के ग्राफ बता रहा हूँ। First one is that is called histogram and the second one is that is called box plot. देखिए SPSS में वैसे देखिए काफ़ी सारे जो है आपके ग्राफ्स हैं, बट मेनली अगर आप देखिए कि अगर आपको ओवरऑल अगर आपको डेटा का अगर आपको नेचर जानना है तो आप जो है ग्राफ के हेल्प से भी आप उसको नेचर जान सकते हो, राइट। तो ये देखिए आपका यहाँ पर ग्राफ्स देखिए ऑप्शन है यहाँ पर, ये देखिए चार्ट बिल्डर, इस तरह का आपका डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा, राइट। अब पहला है आपका हिस्टोग्राम, तो आप देखिए हिस्टोग्राम पे क्लिक कीजिए पहले। इसमें हिस्टोग्राम में देखिए फोर टाइप्स के आपके जो हैं हिस्टोग्राम है। First one is that is simple histogram, second one is stack histogram, third one is frequency polygon and the fourth one is that is population pyramid. तो अब आपको ये जानना है कि, कि इसको कि कौन सा हमें हिस्टोग्राम कब यूज़ करना है। तो ये आपके जो है वैसे तो कोई भी यूज़ कर सकते हो, या आप पे डिपेंड करता है, प्लस ये आपको डिपेंड करता है कि आप जो है किस तरह से अपने डेटा को प्रेजेंट करना चाहते हो, राइट। तो अभी के लिए तो मैं आपको जो है फॉर द टाइम बीइंग मैं आपको सिर्फ एक सिंपल वाला बता रहा हूँ, बाकी तो आप बहुत ईजी है, कोई नहीं है, आपको सिर्फ एक ग्राफ, ग्राफ की रिप्रेजेंटेशन है और कुछ नहीं है। तो अभी तो मैं आपको बता रहा हूँ कि हिस्टोग्राम कैसे यहाँ इसको प्लॉट करते हैं, प्लस हिस्टोग्राम को आपको एनालाइज क्या करना चाह क्या कर क्या करते हैं, यानी कि हिस्टोग्राम आपको बताता क्या है। क्या करना आपको simply just double click and drag and drop here, drag and drop here. अब इसके बाद आपको देखना है कि वाई एक्सिस में आपको क्या लेके जाना है एंड एक्स एक्सिस में आपको क्या लेके जाना है। तो देखिए जैसे मैंने यहाँ पर काफ़ी सारे आपके वेरिएबल्स हैं, तो मैं आपको अभी दिखा रहा हूँ। जैसे देखिए एक तो है मेरा मीन बिहेवियर, यानी कि देखिए मैंने बिहेवियर से रिलेटेड से रिलेटेड मैंने कुछ क्वेश्चन पूछे थे।
तो मैं बिहेवियर जानना चाह रहा हूँ कि इन्वेस्टर का म्यूचुअल फंड में कैसा बिहेवियर रहा after the impacting of the COVID nineteen, right. तो मैंने क्या करा, उस जो भी मैंने स्टेटमेंट पूछी थी उनका मैंने एक एवरेज ले लिया। अब मैं उसके बेसिस पे देखना चाह रहा हूँ कि उनका जो है ओवरऑल जो रिस्पॉन्सेज है वो कैसा रहा, ठीक है। तो ये देखिए मैंने क्या करना, मैं उसको सिंपली एक्स एक्सिस उसको लेके जाऊंगा, right, and then simply click on this Y axis, that is histogram, go to statistic, go to static and select histogram percentage, click on apply and then press okay. तो आपका जो आउटपुट का जो SPSS में है वो आपका इस तरह का आपका ग्राफ यहाँ पर शो हो जाएगा, राइट। आपको याद होगा लास्ट लेक्चर वीडियो में हमने जो क्वेश्चन पूछे थे स्टेटमेंट, वो हमने वो हमने लाइकर्ट स्केल पे पूछे थे फ्रॉम वन टू फाइव। तो देखिए वन टू फाइव वही रिस्पॉन्सेज हैं, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो इसका बिहेवियर यानी कि रिस्पोंडेंट का बिहेवियर किस तरह रहा। तो ये मोर और लेस कैसा रहा, देखिए सबसे ज़्यादा जो है मीडियन यानी कि यहाँ पर देखिए यहाँ पर थ्री को यानी कि थ्री का यहाँ पर न्यूट्रल उसको मिले हैं। देखिए हिस्टोग्राम को बेसिकली क्या बताता है, पहले आप देखिए इस पर आप सिंपली डबल क्लिक कीजिए, एलिमेंट पे आप क्लिक कीजिए and then click on show show distribution curve, all right, and then just close it. तो देखिए यहाँ पर एक यहाँ पर एक डिस्ट्रीब्यूशन कर्व यहाँ पे शो हो रहा है। तो देखिए हिस्टोग्राम आपको शो क्या करता है कि आपको डिस्ट्रीब्यूशन कर्व बताता है। आप डिस्ट्रीब्यूशन कर्व से क्या जानना चाहते हो, आप जानना चाहते हो कि क्या यह आपका जो डेटा है वो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है या नहीं है। अगर वो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट नहीं हो तो क्या होगा, वो स्क्यूनेस होगा। अगर वो आपका डिस्ट्रीब्यूशन अगर अगर आपका स्क्यूड स्क्यूड है तो क्या वो नेगेटिवली स्क्यूड है या पॉजिटिव स्क्यूड है, ठीक है। तो देखिए हिस्टोग्राम आपको बताता है that is the scatteredness, यानी कि कितना स्कैटर्ड है, यानी कितना स्कैटर है आपका डायग्राम, आपका जो है डेटा आपका कितना स्कैटर है। तो देखिए आपका इस जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है that is related to the behaviour जो मैंने एवरेज लिया हुआ है, तो ये मोर और लेस देखिए ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है। मोर और लेस क्या है, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है। ऐसा नहीं कि हमेशा ऐसे ही आएगा, और भी आ सकता है। जैसे मैं आपको एग्जाम एक एग्जाम्पल की तरफ दिखाता हूँ। Go to graph, chart builder. अच्छा, जब भी आपको कोई नया चार्ट आपको जब बनाना है तो हमेशा सबसे पहले इसको रीसेट कर लीजिएगा, ठीक है। Then histogram, drag and drop here and then select the variable. फिर अब हम लेते हैं मीन परसेप्शन, then इसको आप ड्रैग कीजिए to X axis, click on histogram, static में आप क्लिक कीजिए, histogram percent, apply and then simply press okay.
तो देखिए अब ये, अब देखिए इस ग्राफ में और इस ग्राफ में कुछ तो आपको डिफरेंस नज़र आ रहा होगा, लेकिन अगर आपको देखना है कि इस डेटा का यानी कि जो रिस्पोंडेंट ने जो भी आपको जो रिस्पॉन्स दिया है क्या वो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है या नहीं है, वो चेक करना है। तो डबल क्लिक कीजिए, click on element and then click on show distribution curve, that's it. अब देखिए आपको यहाँ से पता लग रहा है कि ये नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है। आपको पता है कि डिस्ट्रीब्यूशन अगर आपको नॉर्मली नहीं होता तो उसको क्या बोलते हैं हम, स्क्यूड। अब स्क्यूड में आपके दो तरह के होते हैं, that is positive and and the another one is that is negative. तो ये आपका कौन सा स्क्यूड है आपका, that is negative, because ये राइट वर्ड ज़्यादा शिफ्ट हो रहा है, तो क्या हुआ ये नेगेटिवली स्क्यूड, राइट। तो आप देख सकते हो हिस्टोग्राम के हेल्प से कि डेटा आपका नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है या नहीं है, और अगर नहीं है, स्क्यूड है, तो वो स्क्यूड में कैसा है, नेगेटिव है कि पॉजिटिव है, राइट। चलिए now moving to the next part of the graph that is called box plot. Reset कर देंगे इसको पहले। बॉक्स प्लॉट देखिए ये रहा आपका बॉक्स प्लॉट भी आपके देखिए तीन टाइप के हैं, that is first one is simple box plot, second one is clustered box plot and the fourth one and the third one is that is one D box plot. मैं आपको बताऊँगा, देखिए आपको पता होना चाहिए कि ये बॉक्स प्लॉट क्या शो करता है। पहले इसको आप ड्रैग एंड ड्रॉप कर दीजिए। इसके बाद आपको मैं, मैं मान लीजिए मैं वही एग्जांपल ले लेता हूँ, पहले मीन बिहेवियर ले लेता हूँ मैं। मीन बिहेवियर मान लीजिए मैं मीन बिहेवियर जाना चाहता हूँ between the, uh, male and female, ठीक है। तो मान लीजिए मीन बिहेवियर ले लिया मैंने एक्स एक्सिस पे, राइट, एंड फिर मैंने ले लिया जेंडर तो एक्स एक्सिस पे, right. Now just simply press okay. तो देखिए ये आपका मेन बिहेवियर आपका, आपका क्या जेंडर वाइज, ये आपका मेल का है और ये फीमेल का है। अब आपको जानना, आपको ये जानना है कि बॉक्स, बॉक्स प्लॉट बेसिकली आपको क्या दिखाता है। देखिए बॉक्स प्लॉट क्या दिखाता है कि ये, ये पूरा आपका हंड्रेड परसेंट है, ये पूरा आपका हंड्रेड परसेंट है, बट ये आपको जो है Q three and Q four, Q, Q, Q three and Q one, यानी कि टॉप ट्वेंटी फाइव परसेंट का डेटा, यानी कि ये देखिए ये जो आप देख रहे हो ना, ये ये क्या है टॉप ट्वेंटी फाइव परसेंट, ये भी टॉप ट्वेंटी फाइव परसेंट, और जो मिडिल पार्ट है वो क्या आपका मीडियन, यानी कि ये जो आप देख रहे हो ना ये पार्ट, ये एरिया, ये क्या आपका मीडियन शो कर रहा है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ये जो आप लाइन देख रहे हो ये क्या है टॉप ट्वेंटी फाइव परसेंट, ये भी टॉप ट्वेंटी फाइव परसेंट, and इसके बीच में ये जो एरिया है शेडेड एरिया जो दिख रहे हो वो क्या आपका मीडियन, राइट।
सेम ऐसे फीमेल में। अब आपको कंपेयर करना है, यहाँ देखिए कि मेल एंड फीमेल यानी कि डेटा आपको कैसे कंपेयर करना है। देखिए ये जो लाइन है आप देख सकते हो दोनों की मोर और लेस सेम है। आपको देखो डिस्पर्सनेस आपको किसमें ज़्यादा नजर आ रही है, ऑब्वियसली फीमेल में देखिए, यानी कि कह सकते हो कि फीमेल का डेटा जो है मेल फीमेल, मेल का जो डेटा है मेल फीमेल के कंपैरिजन में वो ज़्यादा कांस्टेंट है, यानी कि उसमें डिस्पर्सनेस वो कम है, राइट। तो इस तरह से आप बॉक्स प्लॉट में का आप जो है यहाँ पर डायग्राम देख सकते हो। प्लस यहाँ पर आपको ये भी पता चलता है कि अगर मान लीजिए किसी रिस्पोंडेंट ने अगर पॉइंट कोई डेट कोई रिस्पॉन्स कोई ऐसा पॉइंट यहाँ पर जो है दे दिया कि आप आउटलायर भी जान सकते हो। आउटलायर का मतलब होता है जैसे मान लीजिए कोई किसी ने, वैसे देखिए मैंने रिस्पॉन्स से पूछा था कि लाइकर्ट स्केल में कि वन टू फाइव आपको आपको जो है यहाँ पर टिक करना है, बट मान लीजिए अगर किसी ने टेन पॉइंट दे दिया टेन, तो वो टेन पॉइंट यहाँ आ जाएगा बियॉन्ड दिस बॉक्स प्लॉट, तो वो आउटलायर में आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पर देख सकते हो कि अगर आउटलायर है तो वो कहाँ है। तो देखिए बॉक्स प्लॉट में आप देख सकते हो एक तो मीडियन के थ्रू कि किसका मीन कितना है, किसका ज़्यादा है, किसका कम है, प्लस किसका डाटा ज़्यादा जो है वो स्कैटर्ड है, राइट। अगर आप एक और इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं, Gender wise mean perception, press okay. यहाँ देखिए ये जो मैं पॉइंट बोल रहा था, देखिए ये जो तो पॉइंट, देखिए ये सारे जो पॉइंट्स हैं हंड्रेड सेवन, फोर्टी टू, ये सब, अब ये सब क्या है आपके, ये आउट ऑफ द आपके बॉक्स प्लॉट हैं, दैट तो ये पॉइंट्स क्या आपके आउटलायर्स। ऐसे ही फीमेल में सब पॉइंट्स के आपके आउटलायर्स। अब देखिए अगर आप यहाँ देखो कि मेल एंड फीमेल के अगर हम लोग कौन सा कांस्टेंट है, तो हम बोलेंगे फीमेल का जो डेटा है वो ज़्यादा कांस्टेंट है, बिकॉज मेल का जो डेटा है वो ज़्यादा स्कैटर्ड है। देखिए यहाँ पर ये ज़्यादा स्कैटर्ड है। देखिए ये क्या आपका मीन, ये मीन ये लाइन का शो कर रहा है आपकी मीन, तो देखिए इसका डिफरेंस देखिए कितना, गैप देखिए कितना ज़्यादा है, ये देखिए। और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर देखिए गैप कम है, प्लस यहाँ पर शेडेड एरिया देखिए बहुत ज़्यादा है और यहाँ कम है। तो यहाँ क्या मतलब स्कैटर्डनेस यहाँ पर जो है मेल का डेटा ज़्यादा है as compare to female, right. Plus आपको यहाँ पे पता था कि आउटलायर्स क्या क्या है, राइट, यानी कि हंड्रेड सेवन, यानी कि जो एक रिस्पोंडेंट है हंड्रेड एंड सेवन, देखिए आप देख सकते हो यहाँ पर, ये देखिए आपका जो इनपुट डेटा है दैट इज दिस. तो यहाँ पर आप रिस्पोंडेंट नंबर देख सकते हो one two hundred and seven नहीं, देखिए यहाँ पर हंड्रेड एंड सेवन।
That mean Siddharth Anand. तो इसका डेटा जो देखिए यहाँ पर काफ़ी दूर चला गया, इसका डेटा जो है वो काफ़ी दूर चला गया, यानी कि वो आपका बियॉन्ड आपका बॉक्स पर चला गया। हो सकता है उसने कुछ और रिस्पॉन्ड किया हो। देखिए मीन आपका जो डेटा शो कर रहा है that is five to two point five, but hundred seven ने क्या रिस्पॉन्ड किया है, टू या टू के आसपास, ठीक है ना। तो ये वो शो कर रहे हैं, यानी कि ये आपके आपके आउटलायर्स हैं। सेम फॉर दिस, यानी कि ये भी आपके आउटलायर्स हैं, राइट। तो इस तरह से आप जो है हिस्टोग्राम एंड बॉक्स प्लॉट की हेल्प से आप देख सकते हो कि डेटा का नेचर क्या है, right. So I hope you have understood very well. Please like, subscribe and share my channel. Thank you.